नेक्स्ट क्वेश्चन 2002 का सवाल है। Question says identical charges minus q are placed at each corner of a cube of side B, then uh, हमें बताना है electrostatic potential energy of charge plus Q which is placed at the centre of the cube will be, और हमें चार्ज ऑप्शन, चार ऑप्शन दे रखे हैं। बहुत सिंपल सवाल है। इसको ऐसे कंसिडर करें कि ये आपका क्यूब और इस क्यूब के हमें पता है कि आठ कॉर्नर्स होते हैं, हर कॉर्नर पे अपना माइनस क्यू चार्ज रख दिया है। और अब हमने क्या किया, ठीक सेंटर पे आपका एक प्लस क्यू चार्ज रखा है और हमें बताना है कि इस प्लस क्यू चार्ज की वजह से आपका पोटेंशियल एनर्जी कितनी आएगी सबकी वजह से। नाउ इस चार्ज को अगर देखेंगे तो यहाँ पे आपका जो चार्ज का डिस्टेंस हर चार्ज से बराबर होएगा। सो अपनी जो पोटेंशियल एनर्जी होएगी उसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि potential energy U will be equal to eight times किसी एक चार्ज की वजह से जो आपकी पोटेंशियल एनर्जी आएगी। अगेन यहाँ पे एक जो चीज़ हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है, एनर्जी आपकी स्केलर क्वांटिटी है, वेक्टर नहीं। अगर यहीं पे इलेक्ट्रिक फील्ड पूछते सबकी वजह से या फोर्स पूछते तो ज़ीरो आता, वो कैंसिल हो जाता है, इसकी और इसकी वजह से, इसकी इसकी वजह से कैंसिल हो जाते। लेकिन यहाँ पे एनर्जी पूछी है तो सब ऐड हो जाएंगी। तो आठ की पोटेंशियल एनर्जी जो है, नेट आपकी पोटेंशियल एनर्जी होएगी, that will be eight times multiplied by potential energy किसी एक इंडिविजुअल कॉम्बिनेशन की हम देख सकते हैं। नाउ ये बात अपने को पता है कि जो बॉडी डायगोनल होता है, सो से फॉर एग्जांपल ये आपका अगर क्यूब है तो ये साइड अपने को बी दी हुई है, तो ये side b है, तो ये वाला आपका जो डिस्टेंस आएगा ये इन दो चार्जेस के बीच में, ये होता है रूट टू बी। लेकिन अगर हम बॉडी डायगोनल की बात करें या आपके पूरे स्ट्रक्चर के डायगोनल की बात करें, इसकी वैल्यू आती है under root three B. So ये आपका जो डायगोनल इस चार्ज और इस चार्ज के बीच का जो डिस्टेंस आएगा वो होएगा, आपका डिस्टेंस होएगा B square plus B square plus B square का होल अंडर रूट, ये आएगा रूट थ्री बी। सो ये total distance root three B होएगा। और अगर रूट थ्री बी है तो ये इसके बीच का डिस्टेंस जो होएगा, यहाँ पे जो आप आर की वैल्यू कंसिडर करेंगे, so R will be equal to root three B divided by two. बस हमें यहाँ वैल्यू रखनी है। सो आपका यू आएगा eight multiplied by potential energy, हम ऐसे लिखते हैं K Q one Q two divided by R. So value रख देते हैं यहाँ पे, तो आपका एक चार्ज हो गया प्लस क्यू, दूसरा एक minus Q divided by K भी आएगा यहाँ पे एट के क्यू और डिवाइडेड बाय डिस्टेंस जो आया वो हो गया root three B divided by two. So ये टू ऊपर चला जाएगा, सो ये हो गया सिक्सटीन के माइनस साइन के साथ Q square divided by root three B. Now ये अपना यहाँ पे फाइनल आंसर होना चाहिए, लेकिन जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं उन चार ऑप्शन में के को भी हमने एक्सपैंड किया हुआ है। तो के को जब हम एक्सपैंड करेंगे, ऑलराइट, के को जब हम एक्सपैंड करेंगे तो इसको हम लिख सकते हैं, so this will be equal to minus sixteen Q square divided by four pi epsilon naught, uh, multiplied by root three B. इससे फोर से सिक्सटीन ये कैंसिल होकर ऊपर फोर बचेगा। सो फाइनल आंसर बचा minus four Q square divided by pi epsilon naught, uh, root three B, right. So based on this हम कह सकते हैं कि option number C minus four Q square divide by root three, uh, pi epsilon naught B would be the right answer.